बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब लोग? ये मॉर्निंग का टाइम है, बच्चे स्कूल के लिए रेडी हो रहे हैं। हसनैन रेडी हो गया था, अरूश भी रेडी हो रही है। और जब हसनैन अरूश उठते हैं तो उनके साथ हूर फातिमा भी उठ जाती है, हालांकि उसकी टाइमिंग थोड़ी लेट है। तो बस मैं यहाँ पर बच्चों के लिए लंच बनाने आ गई थी। मैंने लंच में नगेट्स दिए थे और मैं कबाब फ्राई कर रही थी ताकि बच्चे कबाब का सैंडविच खा लें। आज तीनों को मैं लंच में दूंगी नगेट्स। और ये अम्मी ने मेहंदी गूंद के रखी थी लगाने के लिए। आप हसनैन को मैंने लंच पैक करके दे दिया था तीनों का। हसनैन ने नाश्ता कर लिया है, अरुष अब नाश्ता कर रही है और ये हूर फातिमा है। हसनैन अरुष के स्कूल की टाइमिंग है, इनकी वैन आती है साढ़े सात बजे और हूर फातिमा की वैन आती है आठ बजे। ये हसनैन अरुष स्कूल जा रहे हैं, साढ़े सात बजे का टाइम था, इनकी वैन आ गई थी।
नुमान अंकल से बोल दो हूर फातिमा भी जाएगी।
तो अब मैं हूर फातिमा को रेडी करूँगी क्योंकि हूर फातिमा की वैन आती है आठ बजे, आधे घंटे बाद।
और दिखाओ तो अपनी पोनी तो दिखाओ कैसी लग रही है।
माशाल्लाह ये देखिए हूर फातिमा रेडी हो गई है।
क्या कह रही हो आप? हम्म?
हूर फातिमा की आदत है जब अरुष और हसनैन उठते हैं तो ये भी उनके साथ उठ जाती है। मैं यही कहती हूँ कि आप और थोड़ी देर सो जाओ, मैं आपको साढ़े सात बजे तक उठा दूँगी, लेकिन ये सुनती नहीं है और ये छः बजे उठ जाती है हसनैन अरुष के साथ।
कहाँ खड़ी हुई है?
ये अपनी वैन का इंतज़ार कर रही है।
हम्म?
बस ये हूर फातिमा की वैन आ गई थी, अब हूर फातिमा भी जा रही है स्कूल।
अल्लाह हाफिज।
बस फिर ये शाम का टाइम था, अरुष और हूर फातिमा जा रही थी पार्लर हेयर कट करवाने के लिए अपनी फुप्पी के साथ। तो ये बाल कटवाने से पहले की वीडियो है जो मैं बना रही थी। और फिर ये पार्लर की भी वीडियो आपको मैं दिखाऊंगी। ये देखिए, ये अपनी फुप्पी के साथ आई थी दोनों पार्लर में बाल कटवाने के लिए। तो मैंने इनकी फुप्पी से कहा था कि आप थोड़ी थोड़ी वीडियो मुझे बना दिएगा ताकि मैं व्लॉग में डालूँगी।
अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। बस ये फिर पार्लर से आ गई थी बाल कटवा के और आप देखें लाइट गई हुई थी तो ये मैंने अंधेरे में बनाई है थोड़ी सी वीडियो।
पीछे
ये लाइट आ गई थी रात में, शाम का टाइम ही था। आप देखें माशाल्लाह बहुत प्यारे इनके हेयर कट हुए, बहुत प्यारी लग रही थी माशाल्लाह।
आप भी दिखाओ पीछे से अपने बाल।
बस फिर हसनैन की फरमाइश थी अपनी फुप्पी से कि मुझे खाउसे खाने, जो मेमनी डिश है, तो बस ये उनकी फुप्पी बना रही थी।
वाह ज़बरदस्त।
और ये गोश्त का सालन है भुना हुआ बना रही है। इसमें सारा हरा मसाला उन्होंने पीस के डाला है, प्याज टमाटर सब चीज़ें डाली हैं, हल्दी नमक मिर्च लहसुन अदरक, और ये भुना भुना गोश्त का सालन बनता है। और दूसरे साइड पे उन्होंने कढ़ी बनाने रखी है, इसमें पकोड़े नहीं डलते कढ़ी में, बस ये हरे मसाले की कढ़ी होती है। इसके अंदर हरा धनिया पुदीना हरी मिर्च ये पीस के डलती है और हल्दी नमक मिर्च डलती है। और खाउसे का ये है, इसमें स्पैगेटी भी डलती है, बॉयल होती है स्पैगेटी। और इसको सर्व इस तरीके से करते हैं कि एक प्लेट में हम स्पैगेटी डालते हैं, ऊपर से सारी चीज़ें डालते हैं। तो स्पैगेटी के दो पैकेट मंगवाए थे, तो फिर माशाल्लाह काफ़ी मेहमान आ रहे थे, तो अम्मी ने कहा कि ये कम पड़ेगी, दो पैकेट मैं और मंगवा देती हूँ।
एक मिनट नहीं डाल।
तो माशाल्लाह चार पैकेट के उसने खाउसे बनाए थे मेरी नन ने। तो मैं आपको बता रही थी कि ये सर्व किस तरीके से करते हैं कि एक प्लेट में हम बॉयल स्पैगेटी रखते हैं और फिर उसके ऊपर हम ये कढ़ी डालते हैं, फिर वो जो गोश्त का भुना हुआ सालन है वो डालते हैं, हरा मसाला, चटनी, ये सारी चीज़ें डालते हैं, उसको सर्व करते हैं हम।
काली आ रही है शक्ल।
बस कढ़ी भी तैयार थी, सालन भी बन चुका था, स्पैगेटी बॉयल हो रही थी।
तीन पैकेट चार।
हम्म, तीन है। अगर वो कम होंगे ना स्पैगेटी तो बाद में और
ये ब्राउन प्याज है और ये हरे मसाले की ट्रे भी उसने बना दी थी,
जैसे जब से ये रखी होगी,
हम्म
जब से ये आई रखी होगी ना धुआँ कम पड़ता होगा।
क्योंकि ये ऊपर से डलता है सब हरा मसाला।
हम्म।
भाभी के जिस दिन डॉलर में पैसा आएँगे भाभी सबको एक एक।
खाउसे रेडी थे। ये देखिए उसने सबकी प्लेट्स बना दी थी क्योंकि उसने कहा मुझे पता है कि कौन सी चीज़ कितनी डलेगी।
इंशाल्लाह इंशाल्लाह।
अगर आप लोग ख़ुद से बनाओगे तो कोई कड़ी ज़्यादा डाल देगा, कोई सालन, तो वो फिर उसी का टेस्ट आएगा। तो मैं, मुझे एक जैसी ही मैं बनाऊँगी। तो माशाल्लाह काफ़ी टेस्टी थी। स्पैगेटी उसने डाली थी, उसके ऊपर से कड़ी डाली थी, फिर सालन डाला था, फिर स्लिम्स जो होते हैं नीमको के वो भी उसने डाले थे। माशाल्लाह सबने बहुत शौक़ से खाए। फिर ये मिरहा और बरखा आई थी हमारे घर और ये देखिए इनके ड्रेस सिल के आए थे क्योंकि इनकी कज़न की शादी है। तो वो पहना के चेक कर रही थी कि बिल्कुल सही सिले हैं या नहीं। तो माशाल्लाह दोनों बहुत प्यारी लग रही थी। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ प्लीज़ मेरी वीडियो को पूरा वॉच किया करें, मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। माशाल्लाह आप ज़रूर कहिएगा, माशाल्लाह मिरहा और बरखा दोनों ही बहुत प्यारी लग रही थी।
दे दो दे दो। दे दो ना उसको चीज़।
तो मुँह इतने बुरे बनाती है। आज हरामी बरका बहुत खुली हुई है सुबह से।
मीरा इधर आइए।
I hope आपको खाउसे की रेसिपी समझ में आ गई होगी। मेरी वीडियो आज की यहीं तक ही थी। अल्लाह हाफिज़।